नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक कच्चे आम की मसालेदार चटपटी और मज़ेदार रेसिपी लेके आई हूँ। तो अभी आम का मौसम शुरू हो गया है, तो आपको बाज़ार में बहुत ही आसानी से आम अवेलेबल हो जाएंगे, तो आप ये रेसिपी आसानी से बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये आम की मसालेदार चटपटी रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कच्चा आम लिया है। तो सबसे पहले अभी हमें इस आम के छिलके निकालने हैं। तो आप ये आम की रेसिपी बिना छिलके निकाले भी आसानी से बना सकते हो। तो अभी मैंने यहाँ आम के सारे छिलके निकाल लिए हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इस आम को छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक चाकू लिया है। तो अभी हमें इस चाकू से इस आम के छोटे-छोटे पीसेस करने हैं। तो आप अपने हिसाब से इसके छोटे-छोटे पीसेस बना सकते हो। तो अभी मैंने यहाँ आम के छोटे-छोटे पीसेस बना लिए हैं। तो अभी हम इसकी चटपटी रेसिपी बनाने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है। फिर बर्तन थोड़ा गर्म होने के बाद हमें इसमें दो चम्मच तेल डालना है। फिर तेल थोड़ा गर्म होने के बाद हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें छः कड़ी पत्ता डालने हैं और इन्हें हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच जीरा पाउडर डालना है। फिर इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है और इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालने हैं और इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेनी है। तो अभी सारे इंग्रेडिएंट्स तेल में अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप बारीक कट किया हुआ गुड़ डालना है। तो आप गुड़ की जगह चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इस गुड़ को इस तेल में पूरी तरह से मेल्ट कर लेना है।
तो अभी गुड़ तेल में पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है। फिर हमें इसमें आम के कट किए हुए पीसे डालने हैं। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इसे दो मिनट तक पकाना है। तो उसके लिए मैं इसके ऊपर एक प्लेट रख देती हूँ। तो अभी दो मिनट हो चुके हैं और ये आम पक चुके हैं और ये अभी आम की चटपटी रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। तो आप इस चटपटी आम की रेसिपी को एक कांच के बॉटल में भर के उसे फ्रिज में रख सकते हो और उसे आप खाने के वक्त एक अचार की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में कच्चे आम से एक चटपटी मसालेदार रेसिपी बना सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.